अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।
नमस्कार, मैं हूं MEHAK SHARMA और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के Karnal से, जहां पर आपको एक बहुत बड़ी जानकारी हम इस वक्त देना चाहते हैं कि हरियाणा के Karnal से, यानी कि जहां से आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं, वहां की मैं आपको बात बताना चाहती हूं कि Karnal के सेक्टर 7 से निर्भय शर्मा है, जो कि हमने आपको पहले ही दिखा दिया। निर्भय शर्मा जो कि सिर्फ और सिर्फ 23 साल के हैं, जिन्होंने ठान लिया है कि वो ना सिर्फ पूरे Karnal का नाम रोशन करेंगे बल्कि पूरे हरियाणा का नाम रोशन करने वाले। मैं आपको बताना चाहूँगी कि बचपन से ही हर किसी का सपना होता है कि अगर वो अच्छा एक परफॉर्मर है, कोई बड़ा एक आर्टिस्ट है, कि वो टीवी पर दिखे, और ये सपना निर्भय शर्मा का पूरा हो चुका है। कैसे हो चुका है वो भी आपको बताएंगे, लेकिन मेरी आप सभी लोगों से अपील यही रहेगी कि जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को देखें और इसे शेयर ज़रूर करें। डीडी पंजाबी पर आने वाला एक नेशनल लेवल का रियलिटी शो जिसका नाम है किसमे कितना है दम, उसमें अपना दम दिखाने वाले हैं Karnal के सेक्टर 7 के रहने वाले निर्भय शर्मा। एक बार उन्हीं के पास चलेंगे। निर्भय, बहुत बहुत बधाई हो आपको कि आपका सिलेक्शन हुआ एक नेशनल लेवल के रियलिटी शो में। कहाँ से इसकी शुरुआत हुई, डांस को लेकर आप क्या बताना चाहेंगे और कब से आपकी डांस की शुरुआत हुई थी?
स्टार्टिंग में तो thank you ma'am. मेरी डांस की शुरुआत आज से 7 साल पहले हो गई थी, जब मैं I think मतलब बचपन से अपने स्कूल लेवल पे डांस कर रहा था। Then उसको स्टार्ट करते हुए मैंने स्टेट क्लियर किया, अपना डिस्ट्रिक्ट क्लियर किया, नेशनल क्लियर किया, then आज से टीवी राउंड के लिए मैं सेलेक्ट हो चुका हूँ।
जी। तो स्टेट पर पहले आप अपने परफॉर्म करके दिखाया होगा, फिर आप नेशनल लेवल पर परफॉर्म आपने किया, तो कैसे हुआ ये? क्योंकि कोरोना भी बीच में चल रहा था, तो ऑनलाइन ऑडिशंस वगैरह हुए?
मैम इसके ग्रैंड फिनाले और इसके सारे दो स्टार्टिंग राउंड थे, इसके तो ऑनलाइन थे, पहले मोबाइल पे हुआ, गूगल मीट पे, then video round हुआ, then अब ग्रैंड फिनाले के लिए जाकर करना पड़ेगा। Then
तो बचपन में कब से शुरुआत हुई थी और कैसे पता लगा, माँ बाप को इस वक्त कैसा महसूस हो रहा है और उनको कैसे पता लगा कि हमारा जो घर का बेटा है निर्भय शर्मा वो डांस में ही अपना करियर बनाने वाला है?
उनको तो पता ऐसे लगा कि आसपास में कहीं शादी हो रही है, कुछ भी हो रहा है, तो जहाँ म्यूज़िक मिलता था वहाँ मैं पहुँच जाता था। तो देखते थे घर पे तो बच्चा है नहीं, कहाँ गया, तो उनको वहाँ मिलता था। Then उनको लगा कि हाँ इसका डांस में इंटरेस्ट है। स्टार्टिंग की डांस अकेडमी ज्वाइन करी, then आज आपके सामने है सब कुछ।
तो बचपन में कहाँ से सीखा आपने, किससे आपको प्रेरणा मिली और आपका रोल मॉडल कौन है लाइफ में?
मेरा रोल मॉडल तो रेमो सर है, ठीक है, हाँ जी।
रेमो डिसूजा जी।
फ़िलहाल मैंने बचपन में डांस इससे कि घर पे ही शुरू किया था टीवी में देख के, उसके बाद मैंने Karnal में थोड़ा सीखा, then मैं Karnal से बाहर निकल गया Delhi, Chandigarh, then at that time national level का फेस्टिवल एक मैं अटेंड कर चुका हूँ, नृत्य लंगन, ठीक है मैम।
तो टीवी में आपको डांस का कौन सा शो सबसे ज़्यादा पसंद है जिसको आप देखते भी हैं, फॉलो भी करते हैं, और आपने कभी देखकर आपको ऐसा लगा हो कि मुझे भी इसी शो में जाना है और इन्हीं जजेस के आगे डांस परफॉर्म करना है?
बचपन से हम लोग DID देखते आए हैं, तो सभी डांसिंग लाइन में सभी का एक ही होता है कि मुझे डांसिंग या डांस में जाना है। Then अब डांस दीवाने हो चुका है, तो ये दो शो में तो मैं ज़रूर जाना चाहूँगा।
एक और भी शो है डांस प्लस, क्योंकि रेमो डिसूजा का आपने नाम लिया, वो डांस प्लस में इस वक्त जज के तौर पर भी दिखते हैं, तो आपको लगता है कि कभी डांस प्लस में भी जाना हो सकता है?
बिल्कुल जज है मैम, अगर मौका मिला तो ज़रूर, मेरी तरफ से तो पूरी ट्राई रहेगी, पूरी हिम्मत लगाऊंगा कि हाँ हो गया तो ज़रूर जाऊँगा।
अच्छा, एक बात यहाँ पर ये ज़रूर देखी जा सकती है कि छोटी छोटी कोशिशों से ही एक बड़ी काम की शुरुआत होती है। यहाँ पर आप ये बात समझिए कि अगर किसी को लगता है कोई किसी कंटेस्टेंट को देख रहा है कि ये डायरेक्ट DID में आ गया, तो ऐसा कुछ नहीं होता। निर्भय शर्मा ने जिस तरीके से बचपन से ही डांस की शुरुआत की, आप भी डांस की शुरुआत कर सकते हैं और अगर आप भी डांस में अच्छे हैं तो आप भी निर्भय शर्मा से इंस्पायर हो सकते हैं कि आखिर किस तरीके से एक छोटी सी एज में जब इन्होंने डांस करना सीखा, इनके पेरेंट्स को पता लगता है कि हाँ हमारा बच्चा डांस में अच्छा है, और उस वक्त उनको लगा कि नहीं, हमें अपने बच्चे को अब डांस में आगे बढ़ाना चाहिए, उसको मोटिवेट करना चाहिए। निर्भय, पेरेंट्स का कैसा सपोर्ट रहा, फैमिली में आपके कौन कौन है और किस तरह का आपको सपोर्ट फैमिली से हमेशा मिला है?
मेरी फैमिली में मेरे मम्मा पापा और सिस्टर है। फैमिली से सपोर्ट तो लगा लो कि मम्मा से तो बचपन से सपोर्ट मिलता रहा है, जिनकी वजह से मैं आज यहाँ खड़ा हूँ, ठीक है। Then शुरुआत जब मैंने डांस की थी तो थोड़ा सा रिलेटिव्स का हो जाता है कि नहीं बच्चा किस लाइन में जा रहा है, पढ़े लिखे का इस लाइन में कुछ नहीं रखा, मत भेजो ना, पढ़ा लो इसको। Then सब ने रोका टोका कि नहीं, बट ये था कि फैमिली ने सपोर्ट दिया, इस लाइन में आगे भेजा। और जो लोग मुझे रोकते थे आज लोग वही कहते हैं कि आपने बहुत अच्छा किया, आपका बेटा इस लाइन में आगे जा रहा है।
अच्छा, आपने एक बात बोली कि जो लोग मुझे रोकते थे, मैंने इस करियर से जुड़े हुए बहुत सारे लोगों से संबंध हमेशा रखा है, क्योंकि मैं भी इस लाइन से जुड़ी हुई हूँ। बहुत सारे लोग अक्सर मुझे मिलते हैं और मैं देखती हूँ कि बहुत सारे लोग उनको डीमोटिवेट करते हैं, एक तरीके से लेग पुलिंग का काम करते हैं, उनको ऊपर भेजने की बजाय उनको नीचे धकेलते हैं और उनको कहते हैं कि डांस भी कोई चीज़ है, डांस में कोई करियर नहीं है। ऐसे भी लोग आपको ज़रूर मिले होंगे लाइफ में कि क्या कर रहा है निर्भय, डांस में कुछ रखा तो हुआ नहीं।
बिल्कुल मिले। बहुत लोग बोलते हैं मुझे 7 साल हो गए, मुझे 10 साल हो गए करते हुए, मुझे तो आज तक कुछ मिला नहीं, तुम्हें क्या मिलेगा, हम तुमसे इतने बड़े हैं, सीनियर हैं, नहीं कर सकते, छोड़ो ना, पढ़ लो यार, क्या होता है। लेकिन जब मैंने ट्राई किया तो आज उन लोगों को फ़िलहाल गलत प्रूव कर दिया कि हाँ अगर तुम अच्छे दिल से कर रहे हो ना तो कुछ भी हासिल हो सकता है।
तो डांस गुरु की अगर मैं बात करूं, आपके सबसे बड़े और सबसे बेहतर डांस गुरु आपकी लाइफ के कौन रहे हैं जिनसे आपने एक बेहतर डांस सीखा और जिनसे सीखने के बाद आपको लगा कि नहीं अब मैं कुछ भी कर सकता हूं, अब मैं कोई भी डांस परफॉर्म कर सकता हूं? और कौन कौन से डांस की मैं बात करूं, आप डांस परफॉर्म करते हैं, कौन कौन से स्टाइल हैं ऐसे डांस के?
मैं free style, lyrical, Bollywood, Punjabi, Haryanvi सभी परफॉर्म करता हूँ। Then इसके अलावा क्लासिकल में मेरा इंटरेस्ट बन रहा है, मैं ट्राई करूँगा कि वह भी सीख लूँ।
मतलब वर्सेटाइल डांसर बनना चाहते
वर्सटाइल डांसर बनना है कि मुझे हर एक स्टाइल आना चाहिए। इसके अलावा मैं फ़िलहाल मैरिज कोरियोग्राफीज और अनदर फंक्शंस अटेंड करता हूँ।
हैं। तो डांस गुरु की मैं बात करी थी, कौन से डांस गुरु हैं जिनसे आपने डांस सीखा?
मेरे डांस गुरु अगर सच बताऊँ तो मेरे मम्मा है।
मम्मा है।
हाँ जी, मुझे उन्होंने ट्रेंड किया है।
तो मम्मा आपके डांस करते हैं?
मेरी मम्मा डांस करते हैं और मेरी गलतियाँ निकालने में एक्सपर्ट है।
<laughs> अच्छा।
बचपन से मैंने कुछ रेडी किया, कुछ भी तैयार किया, उनको दिखाया, then वो बोलते हैं ये ठीक है, ये गलत है, इसको चेंज करो, इसको अच्छा करो, यहाँ पे ये कर लो जो तुमने पहले किया था, इसमें ये चीज़ नवी डाल दो। Then फर्स्ट गुरु तो मम्मा ही।
तो फर्स्ट गुरु माँ ही होती है किसी भी बच्चे के लिए, और यहाँ पर निर्भय शर्मा के लिए भी जो उनकी गुरु हैं वो उनकी माँ ही है, क्योंकि माँ ही उनके डांस में गलतियाँ भी निकालती है और उनको बताती है कि किस तरीके से आप अपनी गलतियों को सुधार भी सकते हैं। निर्भय, आपसे जानना चाहेंगे कि एक स्पेसिफिक डांस स्टाइल में आप अब आगे जा रहे हैं एक रियलिटी शो में, या फिर वहाँ पर भी आपको अपनी वर्सेटैलिटी दिखानी है?
वर्सटैलिटी तो दिखानी पड़ेगी मैम। अगर हम किसी स्टेज पे आए हैं वहाँ पे कुछ नवा नहीं दिखाएंगे तो कैसे चलेगा।
जी।
ओल्ड स्टाइल तो सभी दिखा चुके हैं ना, हमें कुछ नवा ट्रेंड लेके आना।
तो आपको लगता है कि कंपटीशन इतना ज़्यादा है, बहुत सारे डांसर्स हैं, बहुत सारे अकेडमीज़ हैं जहाँ पर बच्चे डांस सीखते हैं और बहुत बेहतर डांस भी करते हैं, लेकिन आपको ये मौका मिला और आप ही को क्यों ये मौका मिला, इसके बारे में आपको क्या लगता है?
मैं तो ये कहता हूँ सभी अच्छा डांस करते हैं, लेकिन हम उनसे अच्छा डांस करते हैं तभी हम इसमें आ गए हैं, ठीक है।
अच्छा, हाँ।
डांस कोई बुरा नहीं करता, सब अपने लेवल पे अपने दिल से अच्छा करते हैं, बट ये है कि मैंने मेहनत करी है तो आज रंग लाई है, बस इतना फ़र्क है।
तो hard work always pays off.
बिल्कुल।
तो hard work always pays off. अगर आप भी हार्ड वर्क करते हैं तो आप भी किसी भी मुकाम को हासिल कर सकते हैं। लेकिन आपको एक बार निर्भय की ट्रॉफीज़ भी दिखाना चाहेंगे जो इनकी एकेडमी पर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बचपन से ही निर्भय बहुत बढ़िया डांस करते थे, रंगमंच से जुड़े हुए थे और किस तरीके से चाहे कॉलेज के टाइम की बात की जाए, यूथ फेस्ट की बात की जाए और बड़े बड़े आप देख सकते हैं शोज़ में ये जीत कर भी आ चुके हैं। Karnal का पहले ये नाम रोशन कर चुके हैं और अब किसमें कितना है दम इनको सर्टिफाइड कर दिया गया है वहाँ से, जो आप देख सकते हैं डीडी पंजाबी पर जल्द टेलीकास्ट होगा, ऑन एयर होगा ये शो, और तब आप Karnal के सेक्टर 7 के रहने वाले निर्भय शर्मा को उस डीडी पंजाबी नेशनल जो चैनल है वहाँ पर देख पाएंगे किसमें कितना है दम। सर्टिफिकेट हमने आपको दिखाया कि इनको सर्टिफाइड कर दिया गया है कि आप अब उस शो में पार्टिसिपेंट के तौर पर आ सकते हैं। निर्भय, लास्ट में आपसे पूछना चाहूँगी किसको ओवरऑल श्रेय देना चाहेंगे अपनी कामयाबी का, और आने वाले समय में क्या कुछ आपके गोल्स हैं कि मुझे ये गोल्स अचीव करने हैं, और अपने आप को कहाँ पर देखते हैं?
मैं अपनी कामयाबी का श्रेय तो अपने फैमिली को, अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव्स को, मेरे अपने उन सभी सपोर्टिव को जो मुझे सपोर्ट करते हैं। वो कहते हैं कि हाँ तुम करो, हम करने के लिए तैयार हैं, तुम करो, पैसे हम लगाने के लिए तैयार हैं, तुम कुछ भी करो हम तुम्हारे पीछे हैं, हम सब कुछ करेंगे, बस तुम्हें आगे बढ़ना, तुम्हें हिम्मत नहीं हारनी।
पैसे से एक बात याद आई निर्भय, बहुत सारे ऐसे भी बच्चे होते हैं, बहुत सारे ऐसे भी लोग होते हैं जो डांस में अच्छे बहुत होते हैं लेकिन उनको फैमिली का सपोर्ट नहीं होता और उसके साथ साथ फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं होता। जब जहां फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं होता वहां पर फैमिली भी कुछ नहीं कर पाती है। तो आपको लगता है कि उन <coughs> माफ़ कीजिएगा, उन बच्चों के लिए भी एक अच्छा करियर हो सकता है जिन लोगों के पास इतने पैसे नहीं है लेकिन उनमें पैशन ज़रूर है?
मैम पैशन है ना तो सब कुछ हो सकता है, पैसे से कुछ नहीं हो सकता।
सब कुछ हो सकता है।
मेरी भी फैमिली कोई इतनी रिच नहीं है, मैं भी एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ। Then आपकी हिम्मत होनी चाहिए, सपोर्टिव होने चाहिए, सब कुछ हो सकता है।
बिल्कुल, अगर आप में हिम्मत है तो आप कुछ भी कर सकते हैं। और आने वाले समय में जल्द आप डीडी पंजाबी नेशनल चैनल पर एक नेशनल टीवी रियलिटी शो किसमें कितना है दम में Karnal के सेक्टर 7 के रहने वाले निर्भय शर्मा को देखेंगे। तो आप सभी लोगों से मेरी अपील, अगर आप भी डांस जगत से जुड़े हुए हैं, अगर आप भी डांस करते हैं या फिर नहीं करते और डांस सीखना चाहते हैं तो भी इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि Karnal के आपके अपने बेटे निर्भय शर्मा की ये वीडियो है और आप सभी लोगों से अपील इस वीडियो को देखें और इसे शेयर जरूर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं MEHAK SHARMA, हरियाणा के Karnal से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।